अस्सलाम वालेकुम। तो ये है सेवन मई 2024 गोल्ड की क्विक अपडेट और एक ट्रेड सेटअप आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। आप लोग अपने हिसाब से फिर इसी ट्रेड सेटअप को मैनेज कर सकते हो। तो सबसे पहले अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा मार्केट का स्ट्रक्चर समझा दूँ तो मार्केट का स्ट्रक्चर अभी तक हमारे पास करंटली बुलिश है, सही है। गोल्ड के स्ट्रक्चर अगर मैं देखूँ तो बुलिश है और गोल्ड बाई जा सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप लोग ये वाला स्ट्रक्चर थोड़ा सा स्टडी करो तो मार्केट ने इधर ही से एक लोअर लो लगाया, उसके बाद लोअर हाई लगाया, अगेन लोअर लो लगाया, इसी प्रीवियस लो का आपको प्रॉपर ब्रेक ब्रेकडाउन दे दिया। तो इधर ही से हमें कंफर्म हुआ कि मार्केट का ट्रेंड क्या हुआ, डाउन ट्रेंड है और मार्केट डाउन जा सकते हैं। इसके साथ साथ फिर मार्केट ने एक लोअर हाई लगाया, अगेन लोअर लो लगाया, फिर से हमें कंफर्म हुआ कि ये जो ट्रेंड है तो ये कंटिन्यू और मार्केट डाउन जा सकते हैं। इसके साथ साथ इधर ही आपको नज़र आ रही, इधर ही हमारे पास मार्केट का सिचुएशन डिफरेंस हुआ, उसके पीछे क्या रीज़न है, उसके पीछे यही रीज़न है कि नीचे हमारे पास ये एक स्ट्रॉन्ग लो पड़ा है और डिमांड जोन पड़ा है। तो इधर ही मार्केट ने क्या ही कर दिया, लोअर हाई लगाया, उसके बाद मार्केट ने अगेन लोअर लो लगाया, लेकिन लोअर लो नहीं लगा सका, मार्केट ने सिर्फ लिक्विडिटी स्वेप्ट कर दिया और इधर ही से एक ज़बरदस्त बाई की पोजीशन बन रहा था। इधर ही तो एक आपके पास आर एस आई डाइवर्जेंस बन रहा है, दूसरा आपके पास स्विंग फेलियर पैटर्न बन गया, तीसरा आपके पास ये स्ट्रॉन्ग लो है और डिमांड जोन है। तो इधर ही से एक ज़बरदस्त बाई की पोजीशन बन रहा था। इसी के साथ साथ फिर आपको नज़र आ रहा है मार्केट ने पंप लिया, पंप लेने के बाद मार्केट ने इधर ही आपको चेंज ऑफ करेक्टर दे दिया, सही है। तो अभी आपके पास क्या हुआ, ये जो शॉर्ट टर्म ट्रेंड था तो ये क्या हुआ, शिफ्ट हुआ अगेन से बुलिश में, सही है। ऑलरेडी बड़ी टाइम फ्रेम का स्ट्रक्चर भी बुलिश है और बाकी अगर ये छोटा वाला स्ट्रक्चर भी आप लोग देखो तो ये भी बुलिश हो गया। इसी के साथ साथ अगर आप लोग इधर ही से एक ट्रेंड लाइन ड्रा करो जो कि बनता है कुछ इस तरीके से, सही है। अगर आप लोग इधर ही से एक ट्रेंड लाइन ड्रा कर देते हो तो इधर ही भी आपके पास प्रॉपर ब्रेकआउट हुआ है। ब्रेकआउट होने के बाद इसकी जो रिट्रेसमेंट बनता है तो सेम इसकी रिट्रेसमेंट तेईस सौ के करीब बनता है, सही है। तो ये एक ट्रे, स्विंग ट्रेड सेटअप है। बाकी अगर आप लोगों को मैं ट्रेड सेटअप एक्सप्लेन करूँ तो आप लोग किधर ही से बाई कर सकते हो, कौन सी जगह को टारगेट कर सकते हो, तो आ, सिंपल ऐसा सीन है ना कि हम लोग इसी डिमांड जोन से बाई कर सकते हैं। गोल्ड स्टॉप लॉस जो है स्टॉप लॉस इसकी विक की नीचे लगा सकते हैं, ये वाला हमारा स्टॉप लॉस होगा। इसी के साथ साथ जो हमारा टारगेट होगा, हमारा टारगेट इसी हाई की लिक्विडिटी टारगेट होगा, इसी हाई की लिक्विडिटी टारगेट होगा, इसी हाई की लिक्विडिटी टारगेट होगा और इधर हमारे पास एक बड़ा फेयर वैल्यू गैप पड़ा है तो इसी को टारगेट करेगा और ये सप्लाई जोन और इसी रेंज हाई को हम टारगेट कर सकते हैं। तो ये एक स्विंग ट्रेड सेटअप है और काफ़ी बड़ी इसकी टारगेट और स्टॉप लॉस भी बड़ा ही, टारगेट भी बड़ा इसी है। और बाकी अगर मैं देखूँ तो ये कम अज़ कम one is to seven risk reward ratio वाला ट्रेड सेटअप है। लेकिन आ, असल में सीने से ना ये स्टॉप लॉस इंतहाई बड़ा इसी है। अगर मैं देखूँ तो कम अज़ कम एक सौ चौंसठ पिप्स की स्टॉप लॉस आता है, तो इतना स्टॉप लॉस कोई भी अफोर्ड नहीं कर सकता। सबसे पहले तो मैं इतना बड़ा स्टॉप लॉस नहीं लगा लेता, सही है। तो आप लोग क्या ही कर सकते हो, आप लोग आ सकते हो, सही है, आप लोग आ सकते हो और क्या ही कर सकते हो। इसी तरीके से ये डिमांड जोन अपने पास मार्क कर देना, इसके पीछे क्लियर लॉजिक है, सही है।
इसी हाई के ऊपर हमारे पास लिक्विडिटी पड़ा है, इसी हाई के ऊपर पड़ा है, इसी हाई के ऊपर पड़ा है और ये फेयर वैल्यू गैप पड़ा है, ये सप्लाई जोन पड़ा है। तो मार्केट में स्ट्रक्चर के हिसाब से इसकी रिट्रेसमेंट बन रही है और इसकी लिक्विडिटी ऊपर की साइड की लिक्विडिटी स्वेप्ट हो सकता है, क्योंकि डाउन की साइड पे जितना भी लिक्विडिटी पड़ा था तो मार्केट ने ऑलरेडी उसको स्वेप्ट किया है। तो अभी बारी ऊपर की साइड की लिक्विडिटी है, तो इसी वजह से मैं आप लोगों को ट्रेड सेटअप दे रहा हूँ, सही है। तो आप लोग क्या ही कर सकते हो, आप लोग आ सकते हो, सही है। बाकी अगर मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे दूँ तो इधर ही आप लोग क्या ही कर सकते हो, इधर ही चेंज ऑफ करेक्टर की वेट करके इधर ही से बाई कर सकते हो और स्टॉप लॉस पर इसकी नीचे लगा सकते हो, जो कि छोटे टाइम फ्रेम पे आपको जो भी चेंज ऑफ करेक्टर मिल जाए उसके नीचे आप स्टॉप लॉस लगा लेना और सेम टारगेट मार्केट से ले लेना, सही है, जो टारगेट आपको मैंने मेंशन करके दिया है। तो ये सबसे बेस्ट तरीका है कि आप कंफर्मेशन देख करके फिर इधर ही से बाई करो, स्टॉप लॉस इंतहाई छोटा लगा और टारगेट ऊपर के हाई करो। इसी के साथ साथ अगर इधर ही मार्केट थोड़ा सा लिक्विडिटी क्रिएट कर देते हैं और फिर लिक्विडिटी स्वेप्ट कर आ, करके इसी तरीके का सेटअप आपके पास बन जाता है, फिर भी आप बाई कर सकते हो। तीसरा कंफर्मेशन आप यही ले सकते हो कि आप जो भी स्ट्रेटजी पे काम करते हो और जो भी स्ट्रेटजी पे आपकी अच्छा खासा ग्रिप है तो आप उसी के हिसाब से इसी डिमांड जोन से वेट करना, ताकि उसी के हिसाब से आपको इधर ही बुलिश साइन मिल जाए तो फिर आप इधर ही से बाई कर सकते हो। स्टॉप लॉस जो कि आपकी स्ट्रेटजी के मुताबिक बन रही है उसके नीचे स्टॉप लॉस लगा लेना और टारगेट सेम इसे हाई को कर सकते हो, सही है। तो ये एक ज़बरदस्त ट्रेड सेटअप बन रही, मेरा माइंड में यही था कि ये आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो बाकी जो भाई भी मैनेज करना चाहते हैं और जो भाई भी मैनेज कर सकते हैं तो वो बेशक इसी ट्रेड सेटअप को ले सकते हो। और बाकी इसकी ये टारगेट आ रही, इसी तरीके से मुझे गोल्ड नज़र आ रही, तो बाकी जो भी भाई लेना चाहते हैं तो आप लोग ले सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ हर एक चीज़ आपको समझ आया होगा। बाकी मिलती है आज के लाइव स्ट्रीम पे। अल्लाह हाफिज़।